तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे तो झाड़ियाँ तो आपको दिख ही रही होंगी, कुछ इस तरीके के जो फूल वाली झाड़ियाँ हैं वो भी आपको देखने को मिलेगी। और इधर देखोगे तो आपको बहुत सारे पत्थर दिखेंगे। पत्थर के बारे में कभी और वो जो चीज़ें होंगी तो मैं आपको बताऊंगा। तो ये है गाइस वो फूल जिसके बारे में मैं बता रहा था। और देखो देखने में कितनी अच्छी है, इसमें पिंक है, येलो है और हल्का सा क्या बोल सकते हैं ऑरेंज के बेस में भी है। तो कुछ इस तरीके से ये फूल है। तो ये आप देखिए अभी जो नहर है उसमें पानी आ चुका है। सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे। सो जैसा कि आप नज़ारा देख पा रहे होंगे तो बहुत सारे जो है हरे हरे झाड़ आपको दिख रहे होंगे। छोटी छोटी झाड़ी जो है नीचे में अभी उगी हुई है और काफ़ी हरा भरा चीज़ें आपको दिख रही होंगी चारों तरफ। मेरे चारों तरफ आपको हरी भरी चीज़ें दिख रही होंगी। और ये जो रास्ता है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे तो ये वही रास्ता है जहाँ से हम मॉर्निंग में आना जाना करते थे। मतलब सुबह का जो मेरा रूटीन होता था तो मैं यहीं से आना जाना करता था। लेकिन फिलहाल अभी क्या हुआ है, अब बारिश होने की वजह से जो हमारा रास्ता था वो दब चुका है और इसमें से जो है घास उग के आ चुकी है। तो ये दिखाने की मैं कोशिश कर रहा था। तो आज कुछ टाइम मिला है क्योंकि क्या है बारिश होते ही रहती थी और उसकी वजह से क्या है रास्ता पूरा ब्लॉकेज हो गया, मतलब पूरा जाम हो गया, मतलब आते जाते बनता नहीं था। तो किसी कारण से कुछ दिनों से अभी मॉर्निंग का जो टाइम शेड्यूल था वो चेंज हो गया। और आज संडे है, फिलहाल आज संडे है और अभी जो है शाम का टाइम है। तो आज देखते हैं कि क्या रास्ता कितना ख़राब है, कितना अच्छा है, कितना सही है। तो पूरी तरीके से घास तो उगी आई है, थोड़ी सी चलते बन रही है अभी, मतलब थोड़ा थोड़ा आपको पीछे दिख रहा होगा तो थोड़ा थोड़ा अभी चलते बन रहे हैं। लेकिन आज का जो मौसम है वो काफ़ी अच्छा है। और ये पीछे पेड़ आप देख रहे हो, मेरे को जो हरी भरी जो चीज़ें होती है ना उनसे देखने को या फिर वही उसी जगह पे आसपास घूमने को काफ़ी मन करता है और काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो फिलहाल अभी हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें दिखाने की कोशिश करता हूँ जहाँ जो यहाँ आसपास में जो चीज़ें हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे तो झाड़ियाँ तो आपको दिख ही रही होंगी, कुछ इस तरीके के जो फूल वाली झाड़ियाँ वो भी आपको देखने को मिलेगी। और इधर देखोगे तो आपको बहुत सारे पत्थर दिखेंगे। पत्थर के बारे में कभी और वो जो चीज़ें होंगी तो मैं आपको बताऊंगा। सो कुछ इस तरीके की अभी चीज़ें हैं। और फूल वाली जो झाड़ियाँ हैं वो काफ़ी हैं, जैसे कि देख रहे हो, नाम तो वैसे मेरे को शायद पता नहीं है लेकिन काफ़ी सुंदर दिख रहा है। ऊपर में काफ़ी सारे हैं, ऊपर में आप देखो, एक मैं आपको पास से दिखाता हूँ कि इसकी फूल जो है किस तरीके से होती है। तो ये है गाइस वो फूल जिसके बारे में मैं बता रहा था। और देखो देखने में कितनी अच्छी है, इसमें पिंक है, येलो है और हल्का सा क्या बोल सकते हैं ऑरेंज के बेस में भी है। तो कुछ इस तरीके से ये फूल है और इसमें ये फल लगी हुई है। फल बोले तो ये जैसे बेर जैसे होता है ना, उससे छोटा है, बहुत छोटा है। तो कुछ इस तरीके से था ये फूल जिसको मैंने थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाया था। और इसी तरीके का जो है नज़ारा है और मेरे को तो काफ़ी घूमने में मज़ा आता है। अभी फ़िलहाल मैं अकेले में हूँ और इस तरीके से जो है चीज़ें हैं।
आगे बढ़ते हैं और इधर देखो आप, है ना गजब की चीज़, मतलब सुंदरता आपको दिख रही होगी पूरे तरीके से, पूरे अच्छे तरीके से सुंदरता आपको दिख रही होगी। काफ़ी हरी भरी चीज़ें हैं और इधर जो है और पेड़ पौधे लगे हुए हैं, उधर पूरे ऊपर तक यही फूल है, पूरे पूरे ऊपर तक। और बहुत सारी जगह पे मैं देख पा रहा हूँ कि बहुत सारी जगह पे ये फूल लगी हुई है। थोड़ा सा एक तोड़ के भी देख लेते हैं, अब इतना कुछ इसके लिए इसके बारे में बात कर रहे हैं तो तोड़ के भी देख लेते हैं। देखो कितनी बढ़िया दिख रही है, बहुत अच्छा है। तो ये है इसका गाइस, ये फल है इसका, मैं दिखाना चाहूँगा। थोड़ा सा कांटेदार है इसका पौधा मेरे ख्याल से, ये देखो। और ये थोड़ा सा पकने के बाद ना काला हो जा रहा है, मतलब कई कई जगह देखा हूँ मैं यहाँ पास, तो ये अभी बिल्कुल हरा दिख रहा होगा आपको, लेकिन ये कुछ पकने के बाद ये इसमें कालापन है, मतलब काली हो गई है ये। जहाँ पे हमारा मॉर्निंग का टाइम होता था, यहाँ से देखो वहाँ से ये रास्ता जो है यहाँ से लेके काफ़ी दूर तक गया हुआ है। और कुछ चीज़ें जो सबसे अच्छी चीज़ें हैं वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो ये आप देखिए अभी जो नहर है उसमें पानी आ चुका है। तो कुछ इस तरीके से जो है नहर का नज़ारा है, जैसा कि देख पा रहे होंगे, और काफ़ी बड़े स्तर पे पानी आ रहा है और ये काफ़ी दूर से आ रहा है। जैसा कि पिछले कुछ वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये गंगरेल डैम है, वहाँ से निकल के आती है ये नहर। और फिलहाल अभी कुछ दिनों पे न्यूज़ में मैंने ऐसा सुना था कि जो गंगरेल डैम है उसमें से पानी का स्तर जो है काफ़ी बढ़ गया था, जिसकी वजह से ये नहरों में जो है पानी छोड़ा गया है। तो पानी आप देख रहे हो अभी धुंधली है थोड़ी सी। आप जानते होंगे कि बारिश का पानी हमेशा थोड़ा सा धुंधला होता है, तो अभी उस तरीके से पानी आ रही है और काफ़ी बड़े स्तर पे आ रही है। काफ़ी मतलब मैंने इतना कभी भरा नहीं देखा नहर को, काफ़ी मतलब देखे तो 75% पूरी भरी हुई है नहर जो है। तो ये है नहर का नज़ारा और आगे और चलते हैं हम। तो इधर से आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी ये। सो गाइस, जैसा कि अभी नहर देख पा रहे होंगे, अभी नहर का नज़ारा काफ़ी अच्छा है। और ये मेरे ख्याल से 2 ही 3 दिन हुए हैं पानी आए हुए, मतलब पानी छोड़े हुए, और काफ़ी मतलब बड़े स्तर पे पानी आ रहा है। देखोगे तो आपको समझ में आएगा। जैसा कि कुछ वीडियो में मैंने उतर के दिखाया था तो उस टाइम कितनी गहरी थी आप समझ सकते हो। और अभी आप देखो, आपको ऐसी लग रही है कि ऊपर में ही पानी है, लेकिन पूरी नीचे तरीके से नीचे तक पानी भरी हुई है और 75% से ऊपर भरी हुई है, जैसा कि मेरे को लग रहा है, क्योंकि मैं यहाँ रोज़ आते जाते रहता हूँ तो कुछ चीज़ें वैसे थोड़ा सा अनुमान लग जाता है कि कितना पानी आना चाहिए और कितना है अभी।
तो कुछ ऐसा है आज का जो है नज़ारा, और मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। नहर में जो है पानी आ चुका है और वैसे देखा जाए तो ये काफ़ी सुंदरता बन जाती है। आप देखो इधर रास्ता है, इधर हरी भरी झाड़ियाँ हैं और साइड में आपको पानी देखने को मिलेगा। तो ये थोड़ा सा अच्छी चीज़ें हैं और थोड़ा सा मन बन जाता है घूमने को। और हरी भरी आप जैसा कि देख पा रहे होंगे। वैसे मेरे पास और कुछ शब्द नहीं है बोलने को, चाहे आपको थोड़ा सा बुरा लग रहा होगा क्योंकि उतने टॉपिक्स मैं नहीं ढूंढ के ला पाता vlog बनाने के लिए। सो फिलहाल जो है मैं थोड़ा सा कुछ कोशिश करता हूँ थोड़ा सा नीचे जाने को, क्योंकि थोड़ा सा इच्छा हो रही है। तो थोड़ा सा उतर के देखते हैं कि क्या है, पानी कैसा है। तो ये आप देख रहे हो, थोड़ा सा नीचे आ गया हूँ मैं और इधर से पूरी तरीके से आपको दिख रही होगी, और थोड़ा सा सामने करता हूँ मैं तो आपको समझ में ऐसे। तो ये है भाई नहर का नज़ारा, आपको दिख रहा होगा पानी कितना मतलब हैवी में चल रहा है, कितना ज़्यादा पानी आ रहा है, मतलब बड़े स्तर पे पानी आ रहा है। और इस तरीके से आप देखो, सो लग रही होगी आपको ये कोई बड़ी नहर होगी, और लगने वाली बात नहीं है, ये बड़ी नहर ही है। लेकिन क्या है ना, ऊपर से जब देखते हैं तो ये खाली नज़र आती है, छोटी नज़र आती है। जब नीचे अपन आएँ तो पता लगता है कि कितनी बड़ी होगी। तो इस तरीके से नहर का पानी है और ये काफ़ी बह रहा है अभी पूरी तरीके से, अपने क्या बोलते हैं उसको, सोरो सवाब में अभी है ये। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। काफ़ी टाइम हो गया वीडियो बनाते बनाते, शायद आपको बोर ज़्यादा ना लगे, तो ये टॉपिक आज यहीं तक ख़त्म करते हैं। और आगे बहुत सारी वीडियोस आते रहेंगी। थोड़ा सा अभी टाइम के शेड्यूल के चलते अभी मैं पूरा वीडियो नहीं बना रहा था, तो आगे कंप्लीट वीडियो देने की कोशिश करूँगा। और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियोस भी आपको अच्छी लगी होगी, और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में नए vlog के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और कमेंट ज़रूर कीजिए कि आज ये हमारा नहर वाला vlog जो है आपको कैसा लगा।